आइस क्रीम फ्लूदा बनाने जा रही हूं तो सबसे पहले हम रबरी बनाने की तयारी करेंगे जिसके लिए मैंने लिया है एक लीटर फूल क्रीम दूद दूद को हम उबालेंगे और कर्ची से चलाते रहेंगे जब तक हमारा दूद उबल रहा है तब तक हम अपनी कस्टर आइस्क्रिंग बनाने की तयारी कर लेते हैं मैंने दो चम्मच कस्टर पाउडर लिया है मैंने केसर पिस्टर फ्लेवर लिया है आप चाहिए तो कोई सभी फ्लेवर ले सकते हैं थोड़ा सा ठंडा दूद डालेंगे और इसका गोल तयार कर लेंगे कस्टर तयार करने के लिए हम आधा लीटर दूद लेंगे इसको हम अच्छे से उबाल लेंगे दूसरी तरफ हमने रबड़ी के लिए जो दूद लिया था उसे हम बीज बीज में चलाते जा रहे हैं और अब वो आधा हो चुका है अब हम इसमें दो से तीत हरी इलाइची तोड़कर डाल देंगे आब हमारी ये रबड़ी तयार हो चुकी है जितनी गाड़ी हमें चाहिए अब ये इतनी हो चुकी है अब गैस का फ्लीम आफ करके एक चम्मच शुगर आड़ करेंगे कस्टड पाउडर का जो हमने घोल तयार किया था अब हम उसे गरम दूद में आड़ कर देंगे अब हम इसे तब तक पकाते रहेंगे जब तक हमारा ये आधा ना हो जाए इसी हमें कंटिन्यो चलाते रहना है ताकि इसमें लंप्स ना पड़े बीस से पच्चिस में हो चुके हैं ये पक्ते पक्ते आधा हो चुका है अब हम इसमें शुगर आड़ करेंगे टेस्ट की अकॉर्डिंग मैंने च्यार चमचनी है कटे हुए ड्राइफूच इसमें आड़ कर देंगे ये हमारा कस्तक तयार हो चुका है थंडा होने पर इसमें आधी कटोरी मलाई आड़ कर देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे थंडा होने पर इसे एक प्लास्तिक के कंटेनर में डाल देंगे 5-6 घंटे के लिए आइस्पीन को starters में जमाने के लिए रख देंगे पालुदा बनाने के लिए 1-4 cup मार्केट वा만े सेवई भी है एक बर्तन में दो पटोरी पानी बॉल करेंगे गरम पानी में सेमई आड़ कर देंगे चीसे इसको चलाएंगे सेमई हमारी बन के तैयार हो चुकी है गरम सेमई को हमने थंडे पानी से धो लिया है अब हमने अपनी आइस्क्रीम पेजे से निकाल ली है देखिए हमारी ऐस्क्रीम कितनी सॉफ्ट बन के तैयार हो चुकी है अब हम इसे पीसिस में काट लेंगे चॉक्रेट पीसिस को बाउल में रखा गरम पानी में मेंट करेंगे चॉक्रेट हमारी मेंट हो चुकी है ग्लास को हमने फ्रिजर में रखा था जो काफी ठंडा हो चुका है अब हम इसे उपर से मेंट को इवी चॉकलेट में डिप करेंगे स्पून की हेल्प से हम ग्लास के अंदर चॉकलेट से डिजाइन बनाएंगे हमारा ग्लास रेडि है अब हम इसमें आइस क्रीम डालेंगे दो से तीन पीसे आईस क्रीम के डालेंगे दो चममच सेवं एक चममच रुर्वजा उसके उपर दो चममच रबडी ये ही प्रोसेस हम रिपीट करते रहेंगे जब तक हमारा ग्लास नहीं पर जाए हमारा ग्लास भड़ चुका है अब हम इसके उपर से चौकलेट पीसिस लगाएंगे तो देखें फ्रेंट्स हमारी ये टेस्टी आइस क्रिंग खाने के लिए तयार हो चुकी है मुझे पता है अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो आपका इसे बार बार खाने का मन करेगा तो इसे जल्दे से बनाएंगे थैंक्स फॉर वाचिंग प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल